हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? होपफुली आप सब अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। आज हम class 12 के एलिमेंट बुक में से चैप्टर नंबर 10, जो कि definite integral and its application का चैप्टर है, उसकी सेकंड एक्सरसाइज का सेकंड ही क्वेश्चन करने वाले हैं। होपफुली आपको इसका first question property based question बड़े अच्छे तरीके से समझ आया होगा। ये प्रॉपर्टी जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में यूज की थी वो प्रॉपर्टी यूं समझिए थ्रू आउट जब भी आप ट्रिग्नोमेट्री पर काम करते हैं काफी हद तक ये प्रॉपर्टी यूज होनी ही है, काफी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। यही सेम प्रॉपर्टी हम इस सेकंड क्वेश्चन में भी यूज करने वाले हैं। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन की शुरुआत कर देते हैं। ओके, सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में भी हम बेसिकली उसी प्रॉपर्टी पर काम करने वाले हैं जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में यूज़ की थी। वो वाली प्रॉपर्टी सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, ठीक है। तो देखिए मैंने फर्स्ट पार्ट में इसको बोल दिया है आई, और अब हम उसी प्रॉपर्टी की हेल्प लेने वाले हैं, ठीक है। ये देखिए वही सेम प्रॉपर्टी मैंने उसको कॉपी कर लिया था पहले ही। सो, ये बन जाएगा ज़ीरो से pi by two log of tangent pi by two minus x and d x. So यहाँ से क्या आ गया, ज़ीरो से pi by two log of ये बन गया कोटेंजेंट एक्स, राइट। इसको हमने टू बोल दिया, ये हमारा वन है क्वेश्चन का। अब वही काम एडिंग वन एंड टू, तो इनको ऐड करते हैं तो i plus i two i zero से pi by two log of tangent x d x, right side के दूसरे फ्रॉम टू से हम ले तो log of cotangent x d x. अब क्योंकि लिमिट्स भी सेम है, है ना, सो ऐसे में इनकी लिमिट्स को ले लिया हमने कंबाइन, और ये अंदर के integrals जो हैं वो हो गए add. So log of tan and log of cot. अब यहाँ पर log of a plus log of b की प्रॉपर्टी लग रही है, तो क्या हम इसको log of a into b नहीं लिख सकते, है ना। लॉग की प्रॉपर्टी की हम यहाँ पर हेल्प लेने वाले हैं, उससे क्या हो जाएगा log of tan x and cot x आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। क्लियर? प्रॉपर्टी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। चलिए मैं लिख ही देता हूँ कि हमने क्या यूज़ किया, log of a into b, जो कि क्या होता है log of a plus log of b। तो हमने इससे ये प्रोसेस बनाई है। क्लियर? तो अब देखिए टेन और कोट तो एक दूसरे के क्या होते हैं, रिवर्स होते हैं, है ना, तो रेसिप्रोकल हम जिसको बोलते हैं। तो कोट एक्स को क्या हम वन अपॉन टेन एक्स लिख सकते हैं एंड डी एक्स। क्या बच गया, सिर्फ हमारे पास लॉग ऑफ वन बच गया, और लॉग वन कितना होता है, जीरो।
है ना। और जीरो का integration क्या हो जाएगा, बेसिकली हमारे पास जीरो का integration जीरो ही बचेगा, यानी कि आई की वैल्यू भी कितनी आ रही है, जीरो ही आ रही है। क्लियर? तो ये था हमारा फर्स्ट पार्ट। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं, क्या है चलिए देखते हैं। जीरो से one log of one plus x and one plus x square d x. Okay, कुछ एक्स्ट्रा ही इसमें हमें काम करना पड़ेगा। ये डायरेक्टली वो सिचुएशन नहीं बना रहा है जो हमें चाहिए। अगर हम इसमें अभी से ही ये सब्सटीट्यूशन कर देंगे वो वाली प्रॉपर्टी वाला, तो कुछ पैटर्न नहीं बनने वाला है। ठीक है, वो पैटर्न मोस्टली सबसे ज़्यादा कहाँ काम देता है, वो काम देता है ट्रिग्नोमेट्री में, क्योंकि उसमें टेन का कोट, कोट का टेन, साइन का कोस, कोस का साइन, वापस उसी में ही घूम फिर कर रिजल्ट आ जाता है। लेकिन ऐसा तो कुछ यहाँ नज़र नहीं आ रहा, तो हम इसको देखते हैं। देखिए वन प्लस एक्स स्क्वेयर, तो जब ऐसी कोई सिचुएशन होती है तो नॉर्मली हम उसमें एक्स की जगह क्या रखते हैं, टेंजेंट या कोटेंजेंट रखते हैं। तो चलिए मैं वो रख लेता हूँ, है ना। सो डी एक्स इसमें बदल जाएगा सीकेंट स्क्वेयर थीटा और डी थीटा में, है ना। सो साथ साथ लिमिट भी बदल ही लेते हैं। So when x is equal to zero, so tan theta किसके इक्वल आ रहा है, जीरो के। सो टेन कितने एंगल पे जीरो रिजल्ट देता है, जब एंगल खुद जीरो हो, है ना। When x is equal to one, so tangent theta one के इक्वल आ गया। तो टेंजेंट कितने डिग्री एंगल पर वन देता है, वन बाई टू पर। तो मैं डिग्री बोल के वैसे पाई बाई टू लिख रहा हूँ, है ना, वैसे ये रेडियन फॉर्म होती है, तो कोई बात नहीं, एंगल की मैं बात कर रहा हूँ। देयरफॉर हमारा जो आई है वो आई किस में कन्वर्ट हो गया, जीरो से पाई बाई टू। देखिए नॉर्मली हमें जो चाहिए होता है, तो ये भी एक पहचान थी कि यहाँ ऐसा कोई नंबर भी नहीं था, है ना। तो ये बदल गया हमारा वन प्लस एक्स की जगह टेंजेंट थीटा और नीचे one plus tan square theta और डी एक्स की जगह secant square theta d theta. अभी देखिए वन प्लस टेन स्क्वायर क्या सीकेंट स्क्वायर नहीं होता, तो सीकेंट स्क्वायर से सीकेंट स्क्वायर कट गया, हमारे पास बेसिकली बच क्या रहा है, हमारे पास बच रहा है जीरो से pi by two log of one plus tangent theta and d theta. यहाँ ये क्यों कटे उसके पीछे का रीज़न आप देना चाहे तो उसको आप दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि one plus tan square theta secant square theta के इक्वल होता है, तो इसलिए आपस में कट गए। अब देखिए इस पर हम अपनी वही प्रॉपर्टी जो है वो अब अप्लाई करते हैं, ठीक है, वो मैं अब यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ।
तो देखिए क्या इफेक्ट पड़ेगा। देयरफॉर हमारा आई जीरो से पाई बाई टू तो रहा, log of one plus tangent pi by two minus theta, है ना, डी थीटा। सो क्या इफेक्ट पड़ा वो देखते हैं। जीरो से पाई बाई टू ये बन गया log of one plus cotangent theta. Clear? ऐसा ही बना या कुछ और सिचुएशन आएगी? ऐसा ही बनने वाला है। लेकिन ये कोट कुछ तो गड़बड़ चल रही है। कोट तो नहीं बनेगा क्योंकि कोट बन गया तो फिर ये आपस में कटेंगे नहीं। ये उसे फर्स्ट पार्ट से रिलेट मत करना कि वहाँ टेन और कोट अलग थे, वन प्लस माइनस में नहीं था उनमें, ठीक है। तो कुछ तो गड़बड़ है, क्या गड़बड़ है? स्टार्टिंग यहाँ तक तो ठीक चल रहा है। अच्छा ये देखिए टेंजेंट थीटा वन में पाई बाई टू पे कर गया भाई, पाई बाई टू पे तो जो है वो इनफाइनाइट होता है, पाई बाई फोर पर आता है ये। दैट मीन्स कि यहाँ लिमिट्स लगेंगी pi by four, pi by four, pi by four, तो पाई बाई फोर लगेगा तो अब ये कन्वर्ट तो हो नहीं सकता है ना। सो, यहाँ पर एक tangent pi by four minus theta की एक प्रॉपर्टी होती है, वो अप्लाई करते हैं। देखिए क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, one minus tan theta divided by one plus tan theta, है ना, टेन की ही प्रॉपर्टी है ये। क्लियर? तो अब हम एलसीएम ले लेते हैं। सो आई किस में कन्वर्ट हो गया, जीरो से pi by four log of as it is, LCM हमारा देखिए क्या आ गया, वन प्लस टेंजेंट थीटा, तो ये इस वन से मल्टीप्लाई करेगा वन प्लस टेंजेंट थीटा और उसके ऊपर वाला same one minus tangent theta, ठीक है, एंड डी थीटा, ये दोनों आपस में कैंसिल। यस, ये सिचुएशन बन गई है। सो, हमारा आई किस में कन्वर्ट हो रहा है, जीरो से pi by four log of, ये हमारे पास बच गया two upon one plus tangent theta d theta, ठीक है। क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, जीरो से pi by four log of two minus log of one plus tan theta, है ना, बिल्कुल लिखा जा सकता है। हमने लॉग ए अपॉन बी की प्रॉपर्टी यूज़ की है, log a minus log b. Clear? इसको हम टू बोल देते हैं। अब हम कर लेते हैं adding. So adding one and two, so I plus I तो आपस में ऐड हो जाएंगे। अब देखिए वन क्या था, log of one plus tan theta, और यहाँ है ये quantity, so I plus I तो टू आई हो गया, जीरो से पाई बाई टू, वहाँ था log of one plus tangent theta d theta, फिर प्लस यहाँ है हमारे पास जीरो से pi by two Log of two minus log of one plus tan theta d theta. अब दोनों की लिमिट्स तो सेम है तो इनको हम कंबाइन कर सकते हैं। सो एक ही ब्रैकेट में इनको कर लिया हमने, तो ये बन गया log of one plus tan theta plus log of two minus log of one plus tan theta and d theta. तो आप नोटिस कीजिए ये दोनों तो कैंसिल नहीं हो गए, क्या बचा सिर्फ हमारे पास, सिर्फ बच गया लॉग ऑफ टू यानी कि कांस्टेंट। और कांस्टेंट का integration क्या होता है? कांस्टेंट का integration होता है कांस्टेंट मल्टीप्लाई वेरिएबल, है ना, और वेरिएबल पर लिमिट लगा दें जीरो से पाई बाई टू। सो हमारा टू आई किसके इक्वल आ रहा है, log of two multiply pi by two. इस टू से ये टू मत काट देना क्योंकि ये लॉग के साथ है, ठीक है। अब यहाँ से आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये टू इधर इसके डिवाइड में आ जाएगा। तो बेसिकली हमारा आंसर क्या बन रहा है, pi by four multiply log of two. Clear? अरे नहीं, पाई बाई टू नहीं, पाई बाई फोर चल रही थी लिमिट, कहाँ ध्यान है आज मेरा पता नहीं। यहाँ लिमिट जो है वो लिमिट तो पाई बाई फोर चल रही है, है ना, पाई बाई फोर। तो बस अचानक ध्यान आ जाती है, आ गई एक्चुअल में। यहाँ बेसिकली हमारे पास लिमिट बनेगी पाई बाई फोर, तो ये पाई बाई फोर को पाई बाई टू और डिवाइड करें तो पाई बाई एट बन जाएगा, है ना। तो ये आ गया हमारा सेकंड पार्ट। चलिए नेक्स्ट करते हैं थर्ड पार्ट। क्या है थर्ड पार्ट? जीरो से one log of one minus x, one by x minus one है, ठीक है, जीरो से वन, ओके, जीरो से one log of one by x minus one, ठीक है, इस पे काम चल जाएगा। देखिए क्या हम इसमें एलसीएम ले सकते हैं? हमने क्या किया, इधर एलसीएम ले लिया x, क्या बन गया one minus x and d x. So अब हम वो लिमिट अप्लाई कर देते हैं, इस पर लिमिट अप्लाई करते हैं तो देखिए हमारा आई किस में कन्वर्ट हो जाएगा, जीरो से वन लॉग ऑफ ये वन माइनस एक्स की जगह में क्या रखना है, वन माइनस एक्स। हमारा ए देखिए कितना है, वन है, है ना। फिर से नीचे एक्स की जगह भी हमें वन माइनस एक्स रखना है और ये डी एक्स है। क्लियर? तो इसको सिंप्लीफाई करें तो ये हमारे पास क्या बन रहा है, ये देखिए वन माइनस वन तो जीरो हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस का एक्स बच जाएगा और डिवाइड में वन माइनस एक्स है ही। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए, क्या ये और ये क्या एक दूसरे के रेसिप्रोकल नहीं है, है ना? यानी कि इसको हम वन बोल देते हैं और इसको टू बोल देते हैं, और लॉग में जब ये आपस में कंबाइन होंगे तो ख़त्म हो जाएंगे। तो adding one and two, so I plus I तो टू आई हो गया, जीरो से one log of one minus x, one की राइट हैंड साइड है ना, देन प्लस जीरो से वन, अब टू की राइट हैंड साइड देखिए one minus x and d x. अब हम इन दोनों में लॉग की प्रॉपर्टी अप्लाई करें तो जीरो से वन, ये देखिए इसको पहले हम दिखा देते हैं कि हमने इनको आपस में ऐड किया है, plus log of x upon one minus x है ना। अब लॉग की प्रॉपर्टी अगर इस पर अप्लाई करें तो ये हमारे पास क्या बन रहा है, log of one minus x upon x multiply x upon one minus x and d x. ये इससे कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया, बेसिकली क्या बचा वन, यानी कि टू आई जीरो से वन लॉग ऑफ वन के इक्वल है, और लॉग ऑफ वन किसके इक्वल होता है, लॉग ऑफ वन जीरो, तो जीरो का integration भी जीरो, तो आई के वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो के इक्वल आ रही है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा थर्ड पार्ट। चलिए नेक्स्ट करते हैं पार्ट फोर। ओके, इसमें भी प्रॉपर्टी लग सकती है वैसे, चलिए देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। मोस्ट प्रोबेबली काम बन तो जाना चाहिए प्रॉपर्टी लगा के। इसको हमने बोल दिया आई, इस पर हम लगाते हैं अपनी प्रॉपर्टी। ठीक है, सो देयरफॉर हमारा आई किस में कन्वर्ट हो रहा है, जीरो से pi by two sine two x, x की जगह देखिए pi by two minus x, फिर multiply log of tangent x, x की जगह फिर से pi by two minus x and d x. So क्या किस में कन्वर्ट हुआ वो चीज़ हम देख लेते हैं, जीरो से पाई बाई टू, तो साइन, अब ये देखिए पहले ये दो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पाई बाई टू को क्या बना देगा पाई, और टू एक्स के साथ भी मल्टीप्लाई करेगा तो टू एक्स, और यहाँ पर क्या बन गया लॉग ऑफ कोटेंजेंट एक्स, है ना। अभी देखिए पाई से क्या साइन पर कोई फ़र्क पड़ेगा, जीरो से pi by two, sine sine में ही रहेगा, है ना, और pi minus second quadrant, second quadrant में two x as it is रहा, मल्टीप्लाई में लॉग ऑफ कोट है, इसको कोट ही रहने देते हैं, या वन माइन वन बाई टेन भी लिख सकते हैं, अभी लिखना चाहिए अभी लिख लिया, बाद में भी लिखना ही पड़ेगा हमें। तो बेसिकली अब हम इसको टू बोल देते हैं, ठीक है, और इसको हमारा वन, सो एडिंग का काम कर लेते हैं। सो एडिंग वन एंड टू, Clear. So I plus I तो टू आई में बदल गया, जीरो से पाई बाय टू। फर्स्ट की क्या थी right hand side, sine two x multiply log of tan x d x and then plus second की जीरो से pi by two sine two x multiply log of cotangent x and d x. ठीक है, तो अभी देखिए टू आई तो एज इट इज़ है, दोनों में हमने क्या किया, जीरो से pi by two limit same थी, साइन है, साइन टू एक्स भी दोनों में सेम है, तो मैं ऐड तो करना ही चाहता है, तो इसमें से हमने साइन टू एक्स को कॉमन ले लिया, तो हमारे पास क्या बचा, log of tan x plus log of cot x, ये बचा है ना, एंड डी एक्स। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, लॉग की वो प्रॉपर्टी लगा देंगे। सो, ये क्या बन जाएगा, log of tan x multiply cot x, जबकि log of tan x and cot x क्या रिजल्ट देते हैं, टेन इंटू कोट क्या होता है, वन होता है, डायरेक्ट लिख सकते हैं इसकी जगह वन, तो यानी कि यहाँ हमारे पास क्या आ गया, log of one and d x, जबकि लॉग वन क्या होता है, जीरो, तो यानी कि बेसिकली हमारे पास इसका रिजल्ट क्या आने वाला है, जीरो। सो आई का रिजल्ट भी कितना आ गया, जीरो। ओके, सो ये था हमारा फोर्थ पार्ट। चलिए फिफ्थ करते हैं। जीरो से one log x upon one minus x square. जब माइनस आता है, जैसे अभी पीछे हमने शायद से सेकंड पार्ट किया था, तो ऐसे सिचुएशन में हमारे पास क्या बनती है कि हम x की जगह क्या रखें, साइन रखते हैं, है ना। तो वैसा सा ही काम यहाँ पर है, करें स्टार्ट, चलिए देखते हैं। सो जीरो से one log of x divided by one minus x square, root था, हाँ रूट भी है एंड डी एक्स भी है। सो, देखिए हम क्या करने वाले हैं, put x is equal to sine, sine sine ही करना पड़ेगा और कोई ऑप्शन है नहीं हमारे पास। तो साइन एक्स का टी एक्चुअल में साइन टी, तो एक्स का डी एक्स, साइन का कोस टी, टी का डी टी, और when x is equal to zero so sine t is equal to zero, तो साइन जीरो कब होता है, जब एंगल भी जीरो हो। When x is equal to one so sine t is equal to one, तो साइन वन कब होता है, जब टी पाई बाई टू हो। इस बार सही है, लास्ट टाइम मैंने गड़बड़ कर दी थी। देयरफॉर आई किसके इक्वल आ गया, जीरो से पाई बाई टू, ये बन गया लॉग ऑफ साइन टी, है ना, एंड डिनोमिनेटर में root of one minus Sine square t and d x की जगह cos t and d t. अब ध्यान दें तो वन माइनस साइन स्क्वायर का रूट कोस ही तो होता है, तो ये कोस से कोस कट गया, हमारे पास बेसिकली बचा क्या, हमारे पास बेसिकली जीरो से pi by two log of sine t बच गया, है ना। अब ये क्वेश्चन ही अकेला काफ़ी लंबा क्वेश्चन होता है, ये मैंने इसका रेफरेंस दे दिया कि ये क्यों कटा है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अब जैसी सिचुएशन है। अब हम यहाँ पर वो प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं। सो देयरफॉर हमारा आई किस में कन्वर्ट हो जाएगा, जीरो से pi by two log of sine t की जगह pi by two minus t d t. तो ये कन्वर्ट हो गया जीरो से pi by two and log of cos t, है ना। अब आप नोटिस करोगे कि भाई हम अगर लॉग साइन टी और लॉग कोस टी को आपस में ऐड कर भी लेंगे तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये दोनों log of sine t multiply cos t हो जाएगा, जो कि एक्चुअली कोई भी फॉर्मूला नहीं होता, है ना। तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ही अभी बनने वाला है, थोड़ा लंबा क्वेश्चन भी हो जाएगा। सो बेसिकली फ़िलहाल हमने वन और टू माना, वो प्रॉपर्टी मानी है तो ऐड तो करना बनता है। So adding one and two, so I plus I तो टू आई हो जाएगा, ज़ीरो से पाई बाई टू चल रहा है। वन में क्या था, log of sine x sorry t d t, और सेकंड में है ज़ीरो से pi by two log of cos t d t, है ना। सो इनमें हम लॉग की प्रॉपर्टी लगाएं, log a plus log b क्या होता है, log of a multiply b के इक्वल होता है। अब अगर इन दोनों के साथ टू भी हो मल्टीप्लाई में, तो क्या ये two sine t cos t का फॉर्मूला नहीं बन जाएगा? यानी कि क्या हम इसको sine two t divided by two नहीं लिख सकते? क्यों? क्योंकि देखिए two sine x into cos x किसके इक्वल होता है, साइन इन एंगल के डबल के इक्वल, टू एक्स के इक्वल होता है, है ना। तो अब क्योंकि हमारे पास ये टू नहीं था तो ये टू हम इधर शिफ्ट करके दिखा सकते हैं, तो वही काम मैंने यहाँ किया है। अब हम इसको सेपरेट कर देते हैं कि टू पाई आई था जीरो से पाई बाई टू, मैंने इसको कर दिया separate, log of sine two t, इसको मैंने अलग कर लिया, ठीक है। लॉग ए अपॉन बी की प्रॉपर्टी, तो अपॉन बी क्या होता है, माइनस में आ जाता है log के साथ, है ना, dt। यहाँ मैंने इसको देख लिया, कम्प्लीटली शिफ्ट कर दिया। ओके, इसका integration तो हो सकता है बड़े आराम से, वो हम कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम इस वाले हिस्से में फिर से सब्सटीट्यूशन करने वाले हैं, ठीक है। एक काम करूँगा मैं यहाँ पर, देखिए पुट, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कि टू टी को कुछ थीटा बोलते हैं इस बार, साइन के साथ तो रहना ही है। सो, किसमें, इन फर्स्ट इंटीग्रल, सिर्फ फर्स्ट में, यानी कि सिर्फ इसमें बात कर रहा हूँ, इसको नहीं, इसको तो हम एज इट इज़ सोल्व कर लेंगे, ठीक है। देयरफॉर ये टी का डी टी हो जाएगा, वो टू इस तरफ आ गया, थीटा का डी थीटा हो जाएगा। लिमिट भी साथ साथ इसमें चेंज कर देते हैं। When t is equal to zero, therefore theta is equal to two into zero, यानी कि थीटा की वैल्यू जीरो आ रही है। When t is equal to pi by two, so theta is equal to two multiply pi by two, यानी कि पाई बाई टू से पाई बाई टू कट गया तो थीटा की वैल्यू पाई आ रही है। देयरफॉर हमारा टू आई किस में कन्वर्ट हो रहा है, ये हमारा कन्वर्ट हो रहा है, देखिए जीरो से तो पाई हो गया, लॉग सेम है, साइन सेम है, टू टी की जगह थीटा आ गया, डी टी की जगह देखिए half of d theta, so half को मैं आगे लिख लूँ, डी थीटा यहाँ है, ठीक है। अब एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर हम जितने भी वेरिएबल्स हैं उन वेरिएबल्स को इंटरचेंज कर दें, मतलब किसी और में ही बदल दें, तो इससे इसका जो आंसर होता है वो आंसर पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो उससे पहले एक और प्रॉपर्टी भी यहाँ पर मैं लगाना चाहूँगा, यूजिंग प्रॉपर्टी। क्या प्रॉपर्टी, कि अगर ज़ीरो से टू ए कोई फंक्शन का integration हमें करना है तो हम ज़ीरो से ए लिमिट कर सकते हैं, उसकी हाफ, लेकिन साथ में दो भी अब आगे लगाएंगे और रिज़ल्ट हमारा सेम आएगा, ठीक है। लेकिन कब, व्हेन अगर हम ये जो टू ए है उसमें से हमारे x को घटाएं तो ये वापस से एफ एक्स के इक्वल आ जाएगा। तो देखिए ये टू ए कौन है, ये हमारा पाई है। इस पाई को हम, यानी कि इस थीटा को पाई माइनस थीटा रखें, सो पाई माइनस थीटा से क्या साइन पे कोई फ़र्क पड़ेगा, ये वापस से साइन थीटा ही बन जाने वाला है, है ना। यानी कि मैं यहाँ पर ये प्रॉपर्टी की अगर हेल्प लूँ तो वन बाई टू तो एज इट इज़ है, ठीक है। इस में क्या फ़र्क पड़ा, जीरो से पाई, पाई का क्या हो गया, हाफ हो गया, यानी कि पाई बाई टू। तो जैसे ही टू ए ए में बदल तो बाहर मेरे को टू भी चाहिए, तो बाहर मल्टीप्लाई में एक टू भी आ गया और अंदर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ठीक है। वो as it is sine theta d theta में रह गया, क्योंकि हमें पता है भाई इसका रिजल्ट और इसका रिजल्ट आपस में सेम रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर हमने इन दोनों को आपस में कैंसिल कर दिया। अब फिर से मैं यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी लगाने वाला हूँ, उसको डायरेक्टली ही कर देंगे। जहाँ जहाँ थीटा है उस थीटा की जगह मैं यूज़ करने वाला हूँ टी डी टी। रेफरेंस दे देते हैं क्योंकि कोई भी लिमिट हो उससे लिमिट से फ़र्क नहीं है। एफ एक्स डी एक्स है तो अगर सेम लिमिट सेम फंक्शन आप रखें और वेरिएबल चेंज कर दें तो उससे आंसर पर इफ़ेक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि फाइनली तो आपको सेम स्ट्रक्चर यूज़ करना ही है और सेम लिमिट यूज़ करनी है। तो वेरिएबल से क्या फ़र्क पड़ेगा, वेरिएबल में तो लास्ट में जाके आपने वो नंबर ही रखने हैं लिमिट वाले, है ना। तो अब इससे फ़ायदा क्या हुआ, इसको मैं यहाँ पर तीन बोल देता हूँ। अब एक चीज़ नोटिस कीजिएगा, इसको ध्यान से एक बार पढ़ लीजिए। देखिए जीरो से pi by two log of sine t d t, यही है। अब मैं एक चीज़ दिखाता हूँ, देखो आपको, ये देखिए जीरो से pi by two log of sine t d t है ना, ऊपर इसको फ्रॉम वन से क्या हम आई लिख सकते हैं? <laughs> कंप्लीटली चेंज हो गया ना, है ना। इसको हम क्या लिख सकते हैं, आई लिख सकते हैं, ठीक है। वो हम आगे यूज़ करते हैं। देखिए एक और चीज़ भी थी इसमें साथ में, तीन को बोलने की शायद से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें हमारे पास एक चीज़ और चल रही थी साथ में, माइनस में जो चल रहा था वो मैंने अभी के लिए तो स्किप कर दिया था, चलो मैं अब उसको लिख देता हूँ। देखिए स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में माइनस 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 ये रहा। देखिए ये वाला जो पार्ट है ये अभी के लिए मैंने छोड़ दिया था, उसको करते हैं। तो देखिए क्योंकि कंटिन्यू तो हम टू आई ही कर रहे हैं ना, सो इसको मैं अब कर देता हूँ। देखिए लॉग ऑफ टू, ये तो कोफिशिएंट की तरह काम किया, तो इसका integration जीरो से पाई बाई टू लिमिट के साथ ये आ गया, है ना। सो फिर माइनस लॉग ऑफ टू, और यहाँ इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, पाई बाई टू। तो फाइनली ये माइनस का पाई बाई टू लॉग टू ये साथ चल रहा है, है ना। तो अब मैंने क्या किया, इसको फ्रॉम वन था या टू था, वन था I think, yes from one है ना। ये देखिए इसको मैं आई लिख सकता हूँ, तो मैंने क्या किया, two I as it is, इसको मैंने लिख लिया आई और माइनस का pi by two multiply log two चल ही रहा है, और इसका रेफरेंस दे देता हूँ कहाँ से आए ये, ये फ्रॉम वन से आई है, ठीक है। अब ये आई इधर टू आई में से सब्ट्रैक्ट करेगा तो क्या बच गया, आई बच गया, क्या वैल्यू आ गई, minus pi by two multiply log two. तो ये आ गया हमारा फिफ्थ पार्ट, ठीक है, अच्छा पार्ट था। चलिए सिक्स्थ लास्ट पार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का। उससे पहले एक पेज इसमें इंक्लूड कर लेता हूँ, ज़रूरत पड़ेगी। चलिए अच्छा, क्या है सिक्स्थ पार्ट हमारा? सिक्स्थ पार्ट है जीरो से pi by two log of four plus three sine x और फोर प्लस थ्री कोस एक्स, ठीक है, फोर और थ्री सेम है, sine x by cos x है, जीरो से pi by two. I think ये सेम पैटर्न है, नंबर तो सेम है ही, ये उस एक प्रॉपर्टी से बात बन जानी चाहिए। जीरो से pi by two log of four plus three, ऊपर साइन एक्स था और नीचे cos x and d x, वही सेम प्रॉपर्टी यहाँ पर अब हम फॉलो करते हैं, ठीक है। सो देयरफॉर हमारा आई किसमें बदल गया, जीरो से pi by two log of, देखिए four plus three sine x की जगह क्या आ जाएगा, pi by two minus x, ऐसे ही नीचे four plus three cos x की जगह pi by two minus x and d x. तो ये आई किस में कन्वर्ट हो गया, जीरो से pi by two log of four plus three cos x divided by four plus three sine x. इसका भी आंसर जीरो आने वाला है मेरे ख्याल से, तो जैसे इसके रंग ढंग नज़र आ रहे हैं, है ना। तो ऐड कर लेते हैं, adding one and two, so I plus I तो टू आई में बदल गया और जीरो से पाई बाय टू सेम है, सो दोनों लॉग्स जो हैं वो आपस में ऐड हो जाएंगे, फोर प्लस थ्री, ओके ये बन गया sine x divided by four plus three cos x, और सेकंड में था log of four plus three cos x divided by four plus three sine x and d x, है ना, ठीक है। तो log a plus log b, वही प्रॉपर्टी अप्लाई कर दें तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा log of a ए अपने पास ये मल्टीप्लाई बी, और बी देखिए बी क्या है, four plus three cos x and four plus three sine x, है ना, डी एक्स। तो ये देखिए यही से कैंसिल, यही से कैंसिल, क्या बच गया हमारे पास, सिर्फ लॉग ऑफ वन, और लॉग वन कितना होता है, जीरो, तो जीरो का इंटीग्रल जीरो, सो आई की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो, है ना। सो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। सो इसी के साथ हमारे सेकंड क्वेश्चन के छह पार्ट हो जाते हैं कंप्लीट। होपफुली आपको इस प्रॉपर्टीज़ पर, इन प्रॉपर्टीज़ पर बेस्ड क्वेश्चन समझ आए होंगे। कंटेंट अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चंस के साथ।